कि अब सेमें ठीक है इसकी मैं आपको डिटेल पूरी बताऊंगी आपने वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है और आपने उसके बार जाके वेड़ साइट पे अराम से ओर कर देने और बहुत ही मजे का फेब्रिक है क्योंकि ये ओरिजिनल बाय किया हुए फैबरी कि ठीक है अल्हम्दलिल्ला स्टॉक भी काफी है आप अराम से जल्दी से लेकिन जल्दी से ओर्डर कीजेगा ठीक है यह ना होके फिर स्टॉक हतम हो जाए तो अच्छी चीज हमेशा जल्दी हतम हो जाती है यह आगया इसका सेंटर पैनल इसका सामने है इसका स्टॉक काफ़ी है this quality आपके सामने है पाइब्री की है वो आपके सामने है तो यह Avec इसकी सामने है इंप्राइडरी की थिकनेस अप्रत्र की क्वालतई देखें सबसे वड़ी बात जा परीक है वो औरीजिनल है इस देड़े जहीं जो ऑरीजिनल फैबरिक होते हैं मैं वीडियो में ही बता देती हूँ क्योंकि वो हम पर चेजिंग हमने ओरीजिनल फैबरिक से ही किया ठीक है original brand से यह और इसका central panel इसके length पी अची हासी बनेगी इसी तरहां से आ गया इसका right panel ठीक है सेम खुब्सूरत फुल इंब्राइड इसका राइट पैनल है ठीक है और इसी तरहां से आगया इसका लेफ पैनल कम प्राइज देखकर प्लीज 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 आप लोग गंधी क्वालिटी की रैप्लिका लेकर जो है सारे रैप्लिकास वालों को आप लोग एक तरहां से मसमझा करें जो कम प्राइज में चीज होगी उसकी क्वालिटी कभी भी वो नहीं होगी जो मास्टर किंग कॉपी क होती है ठीक है तो यह आगया सका left panel आप लोग कैते हैं सेम एसे इंस चीज नहीं होती ही quality के ही पैसे ले रहे होते हैं हम लोग यह देखें के आगया सका left panel right panel or centre panel सारे panels मिलाने के बाद आपकी विर्धी बाची हासी बनेगी और इस तरहां से की लुक आएगी मैं इसको सेट कर दू फिर आपको इसकी बैग दिखाती हूं ठीक है है यह मैंने सेट कर दिये है इसके जो पैनल्स है वह मैंने सेट की है बहुत ही खुब फॉड़ बहुत फाइन इसकी इम्रोइड्री है जो मेरे पास लेंथ हारी है फैब्रिक तो वह भी मैं आपको बता देती हूँ शलवार के मीज़ें मेक्स नहीं है तो 50-50 लेंथ नहीं होती है उपर योग नहीं है तो अराम से आपकी न यह 44 बन जाएगी क्योंकि एक्स्ट्रा फैब्रिक थोड़ा सा न उपर से आपको लेंथ के हिसाब से मैनेज करना पड़ेगा अच्छा जी यह आगे इसकी बैक बैक का सेंटर पैनल है यह ने उपर एक्स्ट्रा फैब्रिक दिया हो है तो अगर थोड़ सी लंबी शट रखनी होगी तो वह आप उसको मैनेज कर लीजिए गा यह आगे इसकी बैक का सेंटर बॉर्डर पैनल है ठीक है सेंटर पैनल फुल इंब्रॉडडर दुबारा से बता रही हो फैब्री किसका ओरीजिनल है यह देखें इम्रॉडरी भी ओरीजिनल है अगर मैं कहूं तो माशाला से बहुत थी आउट क्लास है यह आगे इसकी राइट पैनल ठीक है इसमें भी उपर और नीचे मार्जन दिया है कपड़ का लेंथ आपकी 45 भी बन जाएगी कपड़े के हिसाफ से ठीक है यह देखें लेफ पैनल तो तीन पैनल फ्रेंट के हैं तीन बैक के हैं हमारे पास जो है अच्छी सी खुब्सूरस सी इसकी शर्ट हो जाएगी मैं इसको जरा सेट कर लों ठीक है यह आगे बैक के इस तरह से पैनल जी मैंने ऐसे सेट की हैं तो आपकी शर्ट जो फ्रेंट बैक दोनों बड़ी खुब्सूरस ही फुल इंब्रॉडर त्यार होगी ठीक हो गया अच्छा जी अब उसके बाद मैं इसके बॉर्डर दिखाती हूं अच्छा यह आगे इसके बॉर्डर इंब्रॉडर बॉ आएंगे यह डबल पटी है कटिंग करके तो आपने फ्रंट बैक पे लगाने है यानि काज से लेके नीचे दामन से लेकर इस तरह से फॉर्ड साइड आपके इस तरह से लगेगा शर्ट के फ्रंट और बैक पे यह देखें बाकि तलस तो स्टिचिंग में होते हैं आपने क जिसे लेकर फ्रंट बैक पे यह आजएगा काफी जादा यह पटी दीवी है तो अराम से जो है आपकी फॉर्ड साइड शर्ट पे यह लग जाएगा ठीक है अच्छा इसके बाद प्रिंटिड यह फैब्रिक है यह अंदर की ट्रिमिंग है ठीक है हुसाइन रिहार के अक्स थोड़ी सी ज्यादा चोड़ी नहीं लगती इसी फैब्रिक में आपकी पूरी हो जाएगी ठीक है आप तीन इंच की लगा लें अपनी मर्जी है यह प्रिंटिड है ठीक हो गया अब आगे इसके स्लीव का फैब्रिक स्लीव फुल इंब्रॉड इड है और स्लीव इस तरह स साइजव तो छाई सेम इंब्रॉड इस है संटर वाजएगा और उसके बाद साइब्रिक स्लीव और उसके बास साइड का जो है यह प्लेन फैबरिक है सेम यह करटिस बाकी पार्ट आएगा ठीक हो गया औरीजनल में बहुत कम कपड़ा दिया हुआ था सिर्फ इतना हमने यह वाला कपड़ा extra दे रहे हैं ताके किसी कस्टमर को मेरी कस्टमर को प्राप्लम ना हो साथ हमने extra fabric दे दिया है ताके sleeves आपके पूरे होजे ठीक है खुबसूरत ड्रेस आप के साथ share करही हूं अब आगे इसकी शॉल सेम क्रंडी में ही इसकी शॉल है और बहुत ही खुब्सूरत कलर एसका यह देखें यह शॉल की सेंटर पार्ट है ठीक है यह सेंटर वाला हिस्सा है अभी इसके साइड पे भी लगेंगी पतियां यह भी इंब्रॉड़िड है सारस पर फ्रडवर कुआ हो यह सेंटर पार्ट आ गया यह वाला उसके बाद यह आगे इसके फोर साइड बॉर्डर इसके साथ यह अपने अटाइच करने है प्रिंटी डेंगे भी ठीक है प्रिंटिड बॉर्डर है तो दुबटे की यहां पर लगे तो देखेंगे ठीक है खुब्सूरत सा ड्रेस्ट रेडी हो जाएगा यह देखें यह इस तरह की शॉल ठीक है अब आगया इसका ट्रॉजर ट्रॉजर भी इसका फुल इंब्रॉड़िड है सेम फैब्रिक और सेम कलर में यह देखें यह आगया इसका नीचे का बॉर्डर ट्रॉजर के ठीक है इंब्रॉड़िड है और फैब्रिक अच्छा खासा है लेंग का इशू नहीं आएगा यह इस तरह से आपका ट्रॉजर रेडी होजेगा फ्रीपीस आर्टिकल है वीडियो को लाइक शेर सब्सक्राइब करने और वेबसाइट पर जाके आप और कर सकती प्रीजित और कि वेबसा दीक में तरॉड ड्सक्राइब कर सकति है और फ linguistic टायर